तो चलिए, स्वागत है सभी सेविका बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक और नई वीडियो में। जैसे कि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जिस पोषण ट्रैकर ऐप पे हम लोग काम कर रहे हैं, उस पोषण ट्रैकर ऐप में एक डैशबोर्ड दिया गया है। जिस डैशबोर्ड पे काम करने हम लोग जाते हैं तो वहाँ से वो जो ऐप है वो ऑटोमेटिक ही आप लोगों का बैक हो जा रहा है। तो उस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे ठीक करेंगे, आइए इस वीडियो में हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि सिंपली यहाँ से हम पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद ये जो डैशबोर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों को दिखाया जा रहा है, इस पर जैसे ही हम लोग क्लिक करके इसमें कुछ भी काम करने जाते हैं तो हम लोग का इस प्रकार से देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप बैक होके वापस आ जाता है। तो इसको हम लोग कैसे ठीक करेंगे? हालांकि इसके रिगार्डिंग मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन फिर से ये प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिल रही है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि किस प्रकार से आप लोग इसको ठीक कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आ, मैं काफ़ी दिनों से वीडियो लेके नहीं आ पा रहा था, मेरी तबीयत बहुत ही ख़राब थी, जिस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। अभी भी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो कोई बात नहीं है, आप लोगों के लिए फिर से हम poshan tracker ऐप से रिगार्डिंग जो भी जानकारियाँ मिलती है उसके बारे में हम आप सभी को बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए अगर आपको भी इस प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है तो आपको क्या करना है, यहाँ से सिंपली इस पोषण ट्रैकर ऐप के ऊपर दो तीन सेकंड के लिए होल्ड करके रखना है। जैसे ही इस प्रकार से आप होल्ड करेंगे तो उसके बाद आपके सामने यहाँ पे एक पॉपअप बॉक्स खुल के आएगा, जहाँ पे लिखा हुआ है ऐप इन्फॉर्मेशन। ठीक है, यहाँ पे हम ऐप इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम पोषण ट्रैकर ऐप के ऐप इन्फॉर्मेशन में आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो स्टोरेज का ऑप्शन दिया गया है, इस स्टोरेज वाले पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो क्लियर कैचे और क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन दिया गया है इसको हमें क्लियर कर देना है। चलिए यहाँ पे हम इसको क्लियर कर देते हैं। ठीक है, क्लियर कैचे करने के बाद और उसके बाद क्लियर स्टोरेज करेंगे तो इस प्रकार से ये पॉपअप खुल के आएगा। डिलीट ऐप डाटा, यानी आपका जो पुराना वाला डाटा है उसको डिलीट कर दिया जाएगा। इससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप लोग आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम इसको ओके पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम लोग बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद यहाँ पे हम फिर से पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद कुछ प्रोसेस आपसे पूछा जाएगा, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, आपका एम पिन। यहाँ पे आपको अपना एम पिन और अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन लेना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ गया है तो हम लोग लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जो चार अंकों का आपने एम पिन बनाया हुआ है उसको यहाँ पे आपको डाल देना है। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर और एम पिन डालने के बाद आपको सिंपली लॉगिन वाले पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो उसमें आप लॉगिन हो जाएंगे। ठीक है, लॉगिन होने के बाद अब यहाँ पे आप लोग poshan tracker App का जो डैशबोर्ड है यहाँ पे आप उसको ओपन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे हम ओपन करके दिखा रहे हैं, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे आप ओपन करेंगे तो अब आपका जो डैशबोर्ड है वो ऑटोमेटिक यहाँ से बैक नहीं होगा और आप लोग यहाँ पे कोई भी काम कर सकते हैं। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि अब यहाँ पे हमारा जो डैशबोर्ड है वो बैक नहीं हो रहा है और यहाँ पे आप लोग जो भी काम करना चाहते हैं, ग्रोथ मॉनिटरिंग, होम विजिट और डेली ट्रैकिंग वगैरह जो भी आप लोग यहाँ से करना चाहते हैं वो आसानी से कर सकते हैं। I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।